अब तो नमस्कार आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं लाइफ प्रफिशन के ने अपसोर्ड में मैं हो अंके दिश्टों दोस्तों काफी सारे लोगों ने मुझे प्रशन पूछा है कि क्या मेरा इस प्रटिकुलर पर्सन के साथ इस लाइफ पार्टर के साथ मेरा अब कभी आप फील करते होंगे कि आप किसी साथ बहुत लंबे समय तक भी रहिए लेकिन वह इमोशनल बॉल्डिंग नहीं बन पाती है लेकिन आप किसी से मिलते हैं तो जिस देस्टा वन सिगेंड टू सिगेंड आपको फील होगा कि मैं इस परसन को बहुत पहले से जानत वह जिनको भी पास्ट लाइफ याद आया वह सब इन चीजों को बताया और इंके पीछे काफी लंबा साइंस है हम और उसकोप की साहता से भी जान सकते हैं कि हम कैसे पहचान सकते हैं उस वेक्टिवों की मेरा इस पर्टिकुलर परसन के साथ कोई पास्ट लाइफ कनेक्श होगा यह बस एक पॉइंट व्यू है आप इसको देखिए और एक तरह से आपका एक रिजल्ट आ जाएगा आप पहुत असानी से समझ सकते हैं दोस्तों आपके होरोस्कोप में वैदिक एस्ट्रोजी के अंदर केतु ग्रह देखना अती महत्यपूर है पास्ट लाइफ को करता है दर्शाता है साथ ही हमको देखना है नौमास कुंडली जहां तक हम रिलेशन्शिप की बात कर रहे हैं अपने लाइफ पार्टर के साथ तो वह कैसा होगा कोई पर्टिकुलर परसन का साथ तो उसमें नौमास कुंडली बहुत जरूरी हो जाती है देखना क्योंकि व होगा दोस्तों उसके साथ यहां को डेखना है क्योंकि वह भी कहीं न कहीं आपकी ग्रोहों की ओरिजिनल स्ट्रेंथ दिखाती है यह आपको देखना है पहले हम बताते हैं कि के तू कैसे देखना है आप किसी भी सॉफ्वेर से होर उसको बना लीजिए सिंपल है और वहां पर देखना है आप के तू किस नंबर में बैठा है किस पोजी संपर बैठा है यह आपके बारागर हो गए हैं यहां पर कहां पे के तू बैठा है के तू जहां पर बैठा होगा उस पर्टीकूलर हाउस से लेटेट इस अन फूलफिल्मेंट डिजायर एक इच्छा आत्रप जाता है कि वो डिजायर जो आप पूरा नहीं कर पाई को कि जो आपको इच्छा होती है इसलिए ही जन्म होता है का मतलब कोई डिजायर जो उसको पूरा नहीं कर पाएं वो डिजायर माल लीजे एक नम्मर है जो लोग अपने उपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं लाइक जो न आपको देखना है कि आपका Ascendant Lord कौन सा है वो डिजायर कौन सी है फर्स्ट इंग सट वही देखना है कि नौमाज कुंडली में Ascendant Lord कौन है क्योंकि हर एक लगन की हर एक राशी की एक करेक्टरिस्टिक होगी एक उसका गुड़ होगा एक विक्तित्टु का तो आपका relation कैसे देख सकते हैं आप देखिए अपनी नौमाज कुंडली में केतु की पोजिशन क्या है मैं एक से लेकर बारा तक की बताऊंगा उसमें केतु आपका कहां पर इस्तित है कहां पर बैठा हुआ है माले फर्स्ट सिकेंट हल्ट इस तरह से आप देख सकते हैं अगर फर्स्ट हा आपको ही रिपर्जेंट करता है इसलिए केतु यहां बैठने पर इस तरह के रिजर्ट देता है अगर हम बात करें सिकेंड हाउस पर आगर आपका केतु हो किसी तरह का परिवार से किसे दूर रहे हैं वो डिजायर एंड टाइम पर आप इसे वारियर हो सकते हैं या किसी त आप मतलब की हिमत दिखाना चाते तो दिखाने पाएं लैक इस तरह के छोटे भाइबहनों डियों क्तृत रहना चाते तो तो रहनी पाएं वह उसकी वज़से कुसी तरह केके आपके टूंद फ्लेम रिडेशन या होते हैं सोल्मेट का रिलेशनिप होगया आपका किसी तर सकते हैं क्योंकि के तु दर्शाता है कि आपकी वो डिजायर जो फूरी नहीं वो पाई क्योंकि अगर माली आपके फोर्थ हऊज में पैठा है माली जे किसी जगह साधिक रादी आपकी लाइफ में इतना उनका रोल नहीं रहा तब आपको फिल ये लगे का पास लाइफ में कि वो जो उस वज़े से हुआ तो वो डिजायर वो जैसे कि मदर की सारी बाते मानना वो प्यार जो आपको मा का प्यार नहीं मिल पाया था लेकि इस तरह से आपके अंदर वो फिलिंग्स रहेगी वो डिजायर रहेगा और अगर आप फिप्ट हाउस में बैटा ये तो किलेरली इंडिकेशन दे रहा है कि वो डिजायर जैसे कि आपको सोल मेट होगा आपका ट्विन फिलेम होगा तो आप उसको पान नहीं पाएं वो जो इच्छा आपने उपने उपर काम किया आपकी लाइफ में सब कुस था पैस इसके साथ आप अपनी बातों को शेयर कर पाएं इस तरह से लिच में और हुआ आपके बीच में और आप लोगो गए हैं इस जनम में अपने शत्रों पर हावी रहेंगे और वो चाहेंगे आप से हारें आप चाहेंगे वो आप से हारें इस तरह से आप मिलेंगे सेवन्थ हाउस में तो यह क्लियर रेंडिकेशन दे रहा है कि आपका जो प्यार है वह मैरेज में कनवर्ट नहीं हो पाया मतलब रिलेशन्शिप हुआ आपके सोल मेट के साथ तो यही योग थोड़ा सा कार्मी के कौन में बदल जाता है और आपके लाइफ में इस लाइफ में भी प्रॉब्लम करना शुरू कर देता है तो इसके लिए रेमेडि़ी भी होती है हम बात करें थाउस की तो आपको देखे दो चीजे होती है शादी हो होना और साधी के बाद सुख होना दोनों अलग लग बाते हैं एड़ दिखाता है शादी के बात का सुख का आपके सब्सक्राइब दर्शाता है यहां आप देख सकते हैं कि किसी तरह का जो मैरेज के बाद सुख था सेक्ट्वल रिलेशन था यह एक येमोर्शन को अधर प्लाइटरी पोजिशन पर डिपेंड करता है कि आपकी अधर प्लाइटरी पोजिशन ग्रह कहां बैठे हैं उसके कॉर्डिंग इस बर्थ में आपको रिजर्ड मिलेगा लेकिन यह एक स्ट्रॉंग इंडिकेशन है नाइंफ हाउस में यह शो करता है कि आप किसी कर रहे हैं और आपके लाइफ प्लाइटर शब दूर है और की तुंकि शप्ट्रेशन का अ ग्रह होता है आपके अंदर यह डिजायर रहेगी इस जनम में भी धिजायर एकि हम काम कर पाएं वह काम करने के साथ यह बीर एगी एक सात्क्री आपने काम के साथ लाइक फोपिस है और साथ ही आपके जो बेटे पुत्रियों के वज़े से मा लीजिए कि कभी-कभी ऐसे relationship में होता है कि मा को बेटे के पास जाना पड़ता है इस वज़े से दोनों husband wife के बीच separation हो जाता है and desire यह रहता है कि मैं के साथ रह सकूँ तो इस तरह के combination बंते हैं कि इस तरह का separation आप में हुआ हो तो ट्वायल्थ हाउस में दोस्तों यह दर्शाता है कि आप सब कुछ था लेकिन आपके पिस किसी तरह का जो होती है या कैसा sexual नीड होती है वो दूसरी की पूरी नहीं कर पाएं क्योंकि यह मोक्ष का भी जैसे घर होता है और ब्लेट Damasus का भी घर होता है तो यह इस चीज को भी दर्शाता है दिखाता है आप यहां पर के मेरी चाहती जो कि ट्विं फ्लेम या सोल मेंट को लेके थी वो कैसी थी और मैं किस लिए इस तरह का आज फिल कर रहा हूं दोस्तों मीद आपको ये वीडियो पसंद आई हो अगर पसंद आई हो अपने दोस्त था साथ यो तक भी सेर कर ये आगे किसी और वीडियो पे नए ट कर दोस्तों